अब बात करेंगे अपनी वीआईपी डिमांड के लिए चर्चा में आई Maharashtra की Trainee IAS अधिकारी पूजा खेडकर की, जिन्होंने वाशिम कलेक्ट्रेट ज्वाइन कर ली है। बता दें कि उनका तबादला कई दिनों पहले पुणे से वाशिम किया गया था। खेडकर ने 11 जुलाई को वाशिम कलेक्ट्रेट में पहुंचकर नई ज़िम्मेदारी को संभाला है। बता दें कि 2023 बैच की आईएएस अधिकारी पूजा खेडकर पहले डॉक्टर थी, वह चिकित्सक से आईएएस बनी। उन्हें ट्रेनिंग के बाद पुणे में पहली पोस्टिंग मिली थी, लेकिन लेकिन पुणे में तैनाती के दौरान उन पर वीआईपी डिमांड करने का आरोप लगा था। वहीं उनकी नियुक्ति पर आरटीआई एक्टिविस्ट विजय कुमार ने कई सवाल खड़े किए। उन्होंने कहा कि आखिर उनकी नियुक्ति कैसे हुई, इस पर जाँच की जानी चाहिए।
Maharashtra में आजकल पुणे की प्रोबेशनरी आईएएस ऑफिसर पूजा खेडकर का मामला बहुत जोर से चर्चा में है। पूजा खेडकर तब से सुर्खियों में आ गई जब से उन्होंने यहाँ ट्रेनिंग ऑफिसर के तौर पर ज्वाइन किया और उसके बाद अपने ही अधिकारियों को, अपने ही लोगों को धमकी देना शुरू कर दिया। कभी वो आड़ी गाड़ी लेके आ गई, उस पर बीकन लाइट लगाया, उसके बाद उन्होंने ऑफिस के लिए झगड़ा किया, उनके पिताजी ऑफिस में आए, बंगले के लिए झगड़ा किया। पिताजी ने वहाँ के ऑफिसर के साथ, पुणे के ऑफिसर्स के साथ बहुत दुर्व्यवहार किया और उसके बाद वो सुर्खियों में आ गए, उनका जो बिहेवियर है वो चर्चा में आ गया। उसके बाद लोगों ने उनकी सारी जानकारी लेने की शुरुआत की तो बहुत ही चौंकाने वाली बातें सामने आ गई। एक तो पूजा खेडकर ये आईएएस ऐसे बनी कि उनको ओबीसी क्रीमी नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट दिया उन्होंने, अब खुद विकलांग होने का सर्टिफिकेट दिया, लेकिन उनके पिताजी जो कि सरकारी सेवा में थे, उन्होंने आ, अपना एफिडेविट ये लोकसभा इलेक्शन के लिए फायर कर, फाइल कर दिया। तो उसमें लोगों को ये समझ में आ गया कि उन्होंने जो प्रॉपर्टी अपनी लिखी है उसको अगर देखा जाए तो उनको कोई भी नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट नहीं मिल सकता था। मतलब उनके पिताजी की और फैमिली की प्रॉपर्टी ये उन्होंने इलेक्शन एफिडेविट में 40 करोड़ की दिखाई है। अगर 40 करोड़ की प्रॉपर्टी है, उनका 110 एकड़ खेती दिखाई दे रही है, जो कि जो normal Maharashtra urban sorry agriculture land ceiling act है उससे कई ज़्यादा है। Urban agriculture land ceiling act के मुताबिक वो चौवन एकड़ से ज़्यादा उनको प्रॉपर वो खेती नहीं रख सकती। ये तो एक वो ये हो गया इस एक कानून का उल्लंघन। उसके बाद उनके पास आ, सात फ्लैट, छः बड़े बड़े दुकान जिनका एरिया करीबन एक लाख साठ हज़ार है, डायमंड्स, सत्रह लाख का गोल्ड वॉच और बहुत सारी प्रॉपर्टी उन्होंने दिखाई है। प्रॉपर्टी जमा करने में किसको कोई एतराज़ नहीं होता, लेकिन इतनी प्रॉपर्टी होने के बावजूद उन्होंने नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट ले लिया, जो सर्टिफिकेट सालाना सिर्फ आठ लाख से कम जिस फैमिली की आमदनी है उनको मिलता है। इतनी बड़ी प्रॉपर्टी होने के बावजूद उनको ये सर्टिफिकेट मिला कैसे? या तो सर्टिफिकेट झूठा है या तो उनको जो उन्होंने जो प्रॉपर्टी रिकॉर्ड दिखाई दिया वो झूठा है, इसका झूठा है। इसका इसकी सारी इंक्वायरी होनी चाहिए। ये जो कुछ भी चल रहा है, जो आईएएस की जो सर्विस होती है वो बहुत ही ऊंचे दर्जे की होती है। वहाँ नौकरी देते वक्त, काम देते वक्त बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है। दूसरी ये बात है कि उन्होंने जो कैट में लिखा था कि मैं मानसिक रूप से बीमार हूँ और मुझे मल्टीपल डिसेबिलिटीज़ है, तो मानसिक रूप से बीमार इस सेवा में कैसे आ सकता है? और मल्टीपल डिसेबिलिटी जो उन्होंने कहा, तो यूपीएससी ने उनको छः बार मेडिकल बोर्ड के सामने हाजिर होने के लिए बोला, फिर भी वो हाजिर नहीं हो, हो, हुई थी। उसके बावजूद उनको ये सर्विस कैसे मिल गई, इस पर अब बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क खड़ा हो गया है। और इसकी सारी इंक्वायरी होनी चाहिए, जो उसमें जो उन्होंने किया उनकी इंक्वायरी होनी चाहिए, उनको जिनको जिन्होंने सपोर्ट किया उनकी इंक्वायरी होनी चाहिए और सबको पिनलाइज करना चाहिए। अगर और अगर इन्होंने झूठ बोलकर ये सर्विस हासिल की है तो उनसे ये सर्विस निकाल देनी चाहिए। ये हमारी मांग है और ये Maharashtra की जनता की मांग है।